Hello class, welcome to my YouTube channel Namaste History. आज हम पढ़ने जा रहे हैं ऋग वैदिक पीरियड और अर्ली वैदिक पीरियड। ये टॉपिक वैदिक सिविलाइजेशन का है, इसका पहला पार्ट मैं अपलोड कर चुका हूँ, ये इसका सेकंड पार्ट है। ये टॉपिक आपका हर competitive exams में पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं कि ऋग वैदिक पीरियड में क्या-क्या चीज़ें हुआ करती थी। देखो, ऋग वैदिक पीरियड और अर्ली वैदिक पीरियड, सबसे पहले मैं इसके बारे में सारी डिटेल फर्स्ट वीडियो में अपलोड कर चुका हूं। अब हम इसमें क्या पढ़ेंगे कि इसका पॉलिटिकल सिस्टम क्या था। ये सारे पॉइंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की वीडियोस ही मैंने बनाई है, तो वीडियो को स्किप ना करें, बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस वीडियो में। देखो, जो लोएस्ट यूनिट थी ऋग्वैदिक सोसाइटी की वो पैट्रियार्कियल फैमिली थी और उसे हम बोलते थे कुल। यहाँ पे चार डिवीजन थे, वो मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन सबसे छोटा डिवीजन जो था वो था आपका कुल, पैट्रियार्कियल फैमिली। पैट्रियार्कल फैमिली मतलब क्या होता है, फादर डोमिनेटिंग या फिर मैन डोमिनेटिंग फैमिली थी। तो लोएस्ट यूनिट सबसे पहले क्या थी, कुल, ये हमें याद रखना है। फिर ट्राइबल चीफ जो थे वहां उन्हें क्या बोलते थे हम, राजन। उन्हें कौन कंट्रोल करता था, सभा एंड समिति। ये सब आगे पढ़ेंगे सारे टर्म्स, परेशान नहीं होना है। किंग की पोजीशन हेरिडेटरी थी, मतलब राजा का बेटा ही राजा बनेगा, लेकिन उसे हटा भी सकते थे, बट कैन बी रिमूव्ड, ठीक। और इसमें जो राजा था ना वो सभा और समिति के कंट्रोल में रहता था। The king was assisted by number of functionaries like purohit, senani and gramini. तो ये सारे बेसिकली हमारे वो थे वहाँ पे जो मेजर एडवाइजर्स थे किंग के, जिसमें पुरोहित बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिसर था स्टेट का। अब लास्ट पॉइंट है, एक बाली नाम का टैक्स होता था, ये अगेन इंपॉर्टेंट है। बाली जो टैक्स था वो वहाँ के लोग अपनी इच्छा से देते थे, मतलब ये वॉलेंट्री टैक्स था। Again a very important point in Rigvedic period that the most important and the voluntary offering by the people, मतलब लोग अपनी इच्छा से देते थे। क्यों देते थे? ये जब दिया जाता था जब राजा या तो कोई बैटल जीत के आता था या फिर कहीं कोई दिक्कत हो जाती थी, कभी कोई फ्लड की कंडीशन होती थी, तो बाली नाम की एक गिफ्ट समझ लो लोगों की तरफ से जो राजा को दिया जाता था कि ठीक है भाई ये हमारी तरफ से आप आ, मतलब चीज़ों को सही करो। तो लोएस्ट यूनिट याद रखेंगे कुल होती है, ट्राइबल चीफ को राजन बोलते हैं, और बाली नाम का एक टैक्स होता है जो कि लोग वॉलेंट्रीली अपनी इच्छा से देते हैं। आई होप पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो राजा को कंट्रोल करती है वो होती है सभा और समिति। सभा क्या होती है? ये सेलेक्टेड बॉडी ऑफ एल्डर है, मतलब इसमें बहुत बड़े-बड़े लोग बैठते हैं जो बड़े बुजुर्ग होते हैं और राजा को एडवाइस करते हैं ऑन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, राजा को एडवाइस करते हैं। और it also function as a court of law and tried criminal, criminal cases, ये याद रखना है। मेन जो भी बॉडी थी जो सारे काम करती थी वो सभा थी, और हेड ऑफ द सभा को क्या बोलते थे? सभापति। बहुत आसान है। समिति में क्या था? समिति, it was the most popular assembly included common people. ये कॉमन लोगों की एक, अ, क्या कहते हैं उसे, एक यूनिट थी या एक असेंबली थी। समिति mainly deal with the political business of the state. बस यहाँ पे पॉलिटिकल बिजनेस की बात होगी, किसी भी तरह की राजा की एडवाइस यहाँ नहीं होगी, कोई एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड बात यहाँ नहीं होगी, कोई लॉ से रिलेटेड बात यहाँ नहीं होगी, कोई क्रिमिनल केसेस से रिलेटेड बात यहाँ नहीं होगी। यहाँ सिर्फ और सिर्फ क्या बात होगी? पॉलिटिकल बिजनेस से रिलेटेड बातें होंगी। तो सभा और समिति ये हमें याद रखना है। हमसे क्वेश्चन आता है कि सेलेक्टेड बॉडी ऑफ एल्डर किसे बोलते हैं, या ऐसी बॉडी ऋग्वेदा के टाइम पे जिसे किंग और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों हैंडल करते थे, दैट इज सभा। या हम ऐसा ही पूछ सकते हैं कि कोर्ट ऑफ लॉ को कौन हैंडल करता था? सभा। मतलब सब कुछ बड़ी चीजें हमारी सभा हैंडल करती थी, समिति में सिर्फ पॉलिटिकल बिजनेस ही डील करे जाते थे। और हेड ऑफ द समिति इसको क्या बोलते थे? पति। यहाँ समिति आएगा, हेड ऑफ द समिति कॉल्ड एज पति, ठीक है, याद रहेगा ये। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भैया रिलीजन ऋग्वेदा के टाइम पे क्या था। तो रिलीजन के लिए वहां सबसे बड़े भगवान जो थे वो इंद्र माने जाते थे, इंद्र या अग्नि, यही दो माने जाते थे। और इंद्र को बोला जाता था Purandar, again a very important term. Indra को उस समय पुरंदर बोलते थे। और अग्नि को मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, अग्नि इंटरमीडिएरी होती है, मतलब आग आप यहाँ जला रहे हो, आपने कुछ भी बोला तो वो भगवान और वो धुएं के रूप में ऊपर जाता था और भगवान तक पहुंचाता था, ऐसा वहाँ लोगों का मानना था। और उसके बाद वहाँ पर तीसरे भगवान आते हैं सोम, जो गॉड ऑफ प्लांट कहलाते थे। और जैसे एंड ड्रिंक सोमरस उसी नाम से आया है, सोमरस बोलते हैं ना, तो ये सोमरस ऋग्वेदा के टाइम से ही आया है। फीमेल गॉड भी थी वहाँ, अदिति एंड उषा, और मेल गॉड्स वहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे देन फीमेल गॉड्स। देखो ऐसा होता है, हम फालतू की चीज़ें कभी-कभी competitive exams के लिए याद करते हैं कि अदिति किसके लिए थी, उषा किसके लिए थी। हमें सिर्फ मेजर चीज़ों पर फोकस करना है। इसमें किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि भैया स्टेटमेंट वाइज आएगा कि मेल गॉड्स इंपॉर्टेंट थे या फीमेल गॉड्स, क्या फीमेल गॉड्स एग्जिस्ट करती थी। हाँ, कभी-कभी असर्शन रीजनिंग्स में या स्टेटमेंट में पूछ लेते हैं कि अदिति गॉड किसकी थी, वो बहुत कम केसेस में पूछा जाता है। या ये पूछ लेंगे कि इंद्र को पुरंदर बोलते थे, भगवान इंद्र को, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अक्सर, ठीक है। तो यहाँ हमें यहाँ क्या याद रखना है कि इंद्र को हम पुरंदर बोलते थे और मेल गॉड्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे as compare to female gods, याद रहेगा ये, ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या ऋग्वेदा के टाइम पे मंदिर थे? बहुत से लोग कहते हैं हाँ थे, पर ऐसा नहीं है, वहाँ कोई मंदिर नहीं था भैया, ठीक है, कोई आइडल वर्शिप नहीं होती थी। वहाँ जो भी वर्शिप होती थी ना, वो इन पांच चीज़ों के लिए होती थी। अपने क्यों आप इस समय अगर हम बात करें तो हम लोग क्यों पूजा करते हैं भैया, दुखों से हरो या हमें स्वर्ग की प्राप्ति। वहाँ नहीं, वहाँ हमारे जानवरों की सुरक्षा करो, हमें खाना दो, पैसा दो, हमें हेल्दी रखो और अपने बच्चों के लिए प्रे करते थे। तो worship was offered not for spiritual uplift और एंडिंग मिजरीज। दुख नहीं रोते थे वो लोग, अपने दुख नहीं रोते थे, वो ये पांच चीज़ों के बारे में बस कहते थे भगवान से कि हमें स्वस्थ रखें, सुखी रखें और खाना देते रहें, हमारे जानवरों का ज़रूर कैटल्स का ध्यान रखें, क्योंकि वहाँ पे कैटल्स का एक बहुत बड़ा रोल था। जिनके पास जितनी ज़्यादा कैटल वो उतने ही ज़्यादा रईस, ऐसा माना जाता था ऋग्वेदा के टाइम पे। और भगवान को वो घी, मिल्क और ग्रेन्स चढ़ाते थे। और यहाँ ये एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, third point, the idea of single supreme power governing and controlling unit seems to have emerge. देखो यहाँ पे सिंगल सुप्रीम पावर बोला है, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया है कि सिंगल सुप्रीम पावर सिर्फ और सिर्फ किसकी होती है, किसमें लिखा है, first mandal of the Rigveda में लिखा है। एंशियंट हिस्ट्री है, पढ़ने में थोड़ी बोरिंग होगी, लेकिन हाँ सच्चाई यही थी, यहीं से चीज़ों की उत्पत्ति हुई है जिससे हम आज बहुत दूर हैं। ठीक है, अगर हम यहाँ पहुँचेंगे ना तो अब हम पहुँच भी नहीं पाएंगे। तो अब देखो, children, cattle, food, wealth, health, हम कहाँ मांगते हैं इन चीज़ों के लिए। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ट्रेड एंड कॉमर्स भी, भाई उस समय ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ भी होती थी और हम सब जानते हैं वहाँ ट्रेड बार्टर सिस्टम के थ्रू होता था। बार्टर सिस्टम मतलब एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे हम कह सकते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। मतलब क्या है कि जैसे मान लो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स का मतलब ये है कि अगर मान लो जैसे कि मुझे गेहूं चाहिए और सामने वाले को चावल चाहिए और मुझ पे चावल है, ठीक है, और उस पे गेहूं है, तो, तो मैं आसानी से एक्सचेंज हो जाएगा, दैट इज बार्टर सिस्टम। अब मुझे चावल चाहिए, ठीक है, मैं किसी बंदे के पास गया, मैंने उसे कहा भाई मुझे चावल चाहिए, तो वो कह रहा है मुझ पे तो आलू है, तो मैं कहूँगा यार तुम मुझसे गेहूं ले लो, वो कहेगा नहीं मुझे तो ये चाहिए। तो अगर दोनों की इच्छाएं मिल जाएं, जब तक दोनों लोगों की इच्छा नहीं मिलेगी तब तक काम नहीं चलेगा। मान लो मैं कह रहा हूँ मुझे चावल चाहिए, वो कह रहा है इसके बदले मुझे आलू चाहिए, अब मुझ पे आलू नहीं है और उस पे चावल है तो भी कोई फ़ायदा नहीं, और मुझ पे आलू हैं और उस पे चावल नहीं है तो भी कोई फ़ायदा नहीं। तो इसी को बोलते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट, कि दोनों की इच्छा होनी चाहिए जब भी हम कोई ट्रेडिंग एक्टिविटी करें। इसी को हम बोलते थे बार्टर सिस्टम। और उस समय ट्रेड और मैरीटाइम एक्टिविटीज़ भी हुआ करती थी, और ट्रेड और कॉमर्स को रेगुलेट जो करते थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट अगेन, उन्हें हम बोलते थे पानी। क्या बोलते थे? पानी, याद रखना है। गोल्ड कॉइन्स को हम क्या बोलते थे, वहां जो ट्रेडिंग होती थी ना गोल्ड में, उसको हम बोलते थे निष्का।
ठीक है, रिवर्स भी होती थी, रिवर्स से ही हम सारा इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट करते थे रिवर के थ्रू। अब ये बताना है कमेंट सेक्शन में कि रावी नदी को इस समय क्या बोला जाता था। Again a very important question for competitive exams कि रावी नदी को क्या बोलते थे। फिर आएगा गोधुली। गोधुली को बोलते थे मेजरमेंट ऑफ टाइम। गोधुली एक टर्म थी जो कि टाइम को मेजर करती थी। ये टर्म्स हमें याद रखनी है कि गोधुली क्या है, it is a measurement of time. ठीक है, क्लियर हुआ। इकोनॉमिक कंडीशन की अगर हम बात करेंगे वहां पे, तो वो लोग बेसिकली नोमैड्स टाइप के लोग थे या पेस्टोरल कम्युनिटी के लोग थे। मिक्स्ड इकोनॉमी फॉलो करते थे भैया कि एक तो कुछ लोग क्या थे, चरवाहे थे जिन्हें हम पेस्टोरल कम्युनिटी बोलते हैं, और कुछ एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ करते थे। लेकिन जब ये नॉर्थ इंडिया में परमानेंटली सेटल हो गए तो इन्होंने एग्रीकल्चर ही स्टार्ट कर दिया। तो अगर हमसे कोई पूछे कि क्या एक मिक्स्ड इकोनॉमी थी ऋग्वेदा में, हाँ तो थी, लेकिन क्या वो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते थे? हाँ करते थे। परमानेंटली नॉर्थ इंडिया में सेटल होने के बाद क्या एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते थे? हाँ भैया करते थे। तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस वो करते थे। लेकिन अगर वो पूछे क्या वो पेस्टोरलिस्ट थे या नोमैड्स थे, तो भैया बिल्कुल थे। ठीक है, प्लो फील्ड को हम उर्वारा भी बोलते हैं। देखो पीएससी लेवल पे ये क्वेश्चन बहुत आता है, उर्वारा एंड उसारा। जब हम पीसीएस लेवल पे देखते हैं चीज़ों को तो वहाँ आता है अक्सर कि उर्वारा एंड उसारा टर्म डिफाइन करिए, तो ये वही टर्म है जो यहाँ से निकली है। ठीक है, फर्टाइल रीजन को हम उर्वारा बोलते हैं और स्टेराइल रीजन को हम उसारा बोलते हैं। वहाँ की main crop, again a very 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 important question कि मेन क्रॉप को हम क्या बोलते थे, बार्ले, और उसका ऋग्वेदा में नाम था यावा, और वीट को बोलते थे हम गोधुनम। ये मैंने बोल्ड से लिखी, ये मेन क्रॉप थी। लेकिन कॉटन और ऑयल सीड्स भी हम ग्रो करते थे। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि major important crop of Rigvedas, तो वो है बार्ले। ये हमें याद रखनी कि मेजर इंपॉर्टेंट क्रॉप क्या है, बार्ले। और भैया वहाँ गाय की पूजा होती थी, क्योंकि गाय को हम वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी का सिंबल मानते थे और आज भी मानते हैं। ठीक है, the wealth of the people was estimated in terms of their cattle, again a very important. ये लाइन आ जाती है अक्सर और पूछते हैं कि भैया बताओ कि लोगों की वेल्थ या लोगों के कैसे पता लगाएंगे ये आदमी बहुत रईस है। तो आजकल तो देखते हैं बैंक बैलेंस, उस समय देखते थे जानवर कि आपके पास कितने कैटल्स हैं, बोले अरे आपके इतने सारे कैटल हैं, ठीक है आप बहुत रईस हो। तो पहले इस तरीके से देखा जाता था चीज़ों को। ठीक, समझ में आया। ये एक मिक्स्ड इकोनॉमी फॉलो करते थे, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ ये बनेगा कि क्या ये एग्रीकल्चरल इकोनॉमी फॉलो करते थे? हाँ भैया ये एग्रीकल्चरल इकोनॉमी फॉलो करते थे। ठीक है, और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बनेगा, फोर्थ पॉइंट, कि ऋग्वेदास के टाइम पे मेन क्रॉप क्या थी, बार्ले या फिर यावा और वीट थी। लेकिन अगर आपसे पूछे और एक ही ऑप्शन आए तो आंसर इज बार्ले।
ये हमें याद रखना है। और प्लो फील्ड को हम क्या बोलते हैं? उर्वारा बोलते हैं। ये वेरी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इससे आपके पेपर में 99% क्वेश्चंस फंसेंगे जो वैदिक सिविलाइजेशन से रिलेटेड हैं। वहाँ की मेन ऑक्यूपेशन थी weaving. Weaving was the most important occupation, most important है नॉट मेन। मेन ऑक्यूपेशन पे हमें जाना है तो सिर्फ एग्रीकल्चर। वीविंग वही वहाँ पे होती थी और workers deal in metal made variety of articles. Like अगर हम बात करें तो मेटल से भी लोग कॉपर से या फिर आयरन से या ब्रॉन्ज से चीज़ों को बनाते थे। ये हमें याद रखना है, कॉपर, ब्रॉन्ज या आयरन। कॉपर को बोलते थे हम लोहित अयास, आयरन को बोलते थे हम श्याम अयास, ये याद रखना है। कॉपर को बोलते थे लोहित अयास, आयरन को बोलते थे श्याम अयास। और वहाँ जो लड़ाइयाँ होती थी, अगर हम बात करें तो जो लड़ाई होती थी वो सिर्फ जानवरों को लेके होती थी कि तुमने मेरे भैंस चुरा ली या गाय चुरा ली या तुम्हारे पास ज़्यादा जानवर है तो मेरे जानवर ले गए, इस वजह से लड़ाई होती थी। टेरिटरी को लेके कोई लड़ाई नहीं होती थी। ये हमें अगेन इंपॉर्टेंट और अच्छी चीज़ है, ठीक है। और वहाँ पे गव्यूति का मतलब होता था मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंस। जैसे हमने गोधुली पढ़ा था ना, ये गव्यूति है। आपको ये टर्मिनोलॉजीज याद रखनी है वैदिक सिविलाइजेशन के लिए। गव्यूति means measure of distance, clear है। अब भैया सोशल स्ट्रक्चर में एक बात शुरू से याद कर लो कि women enjoyed a very very respectable position in Rigvedas, या हम कह सकते हैं अर्ली वैदिक। अर्ली वैदिक में कोई कास्ट सिस्टम नहीं था। पुरुष सूक्त मंडल में पहले ही बताया था कि वहां पे चार डिवीजन थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, बस। They were allowed to take part in sabha and samiti. बहुत अच्छी बात है, वुमेन्स के लिए बहुत अच्छा है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है वुमेन्स के लिए। सेकंड पॉइंट देखेंगे और पढ़ेंगे अपने आप। Women enjoyed a respectable position, they were allowed to take part in sabha and samiti. ठीक, कोई चाइल्ड मैरिज नहीं होगी, कोई सती सिस्टम नहीं होगा, बहुत अच्छी बात है सब कुछ। देखो अर्ली वैदिक या ऋग वैदिक में वुमेन्स की कंडीशन बहुत अच्छी थी। और यहाँ पे देखो चार डिवीजन है, मैंने सबसे पहली स्लाइड में आपको दिखाया था, आप सबसे फर्स्ट स्लाइड में स्टार्टिंग में देखोगे तो सबसे छोटी यूनिट होती है कुल। मैं आपको फिर ले चलता हूँ पहली स्लाइड पे, आप देखो अगर देखो ये लिखा है कुल, ठीक है। तो lowest unit of Rig Vedic society was patriarchal family और कुल। कुल मतलब आप समझते हो, कुल मतलब हो गया सीधे सीधे क्या, अपनी फैमिली, कुल। हम लोग बोलते हैं ना आप किस कुल के हो, रघुकुल रीत सदा चली आई, तो कुल, ठीक है, कुल मतलब होता है फैमिली, ठीक। उसके बाद आता है ग्राम, फिर आता है विसु, फिर आता है जन। जन सबसे बड़ी यूनिट है। ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है। कुल, ग्राम, विसु, जन। कुल, ग्राम, विसु, जन याद होना चाहिए। सबसे छोटी यूनिट थी कुल, ये क्वेश्चन आता है, सबसे छोटी यूनिट कुल, सबसे बड़ी यूनिट जन, खत्म हो गई बात, याद हो गया, क्या सोचना है इतना।
कुल means the smallest unit of political organisation, मतलब कुल में क्या हो गया, फैमिली, आपकी फैमिली, मम्मी पापा आप, आपके भाई बहन, दैट इज कुल। कुल, अजब बहुत सारे कुल होंगे, एक फैमिली, दो फैमिली, तीन फैमिली, चार फैमिली, तो वो क्या बन जाएगा, एक गांव बन जाएगा, ग्राम। और जब बहुत सारे ग्राम होंगे तो उसे क्या बोलते हैं, विश्व। और सबसे जब सब कुछ मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, जन। ये हमें याद रखना है, ठीक है। बहुत आसानी से हमने political organisation, social organisation, economic organisation, cultural system किस तरीके से ऋग्वेदास में पूरा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर अच्छे से पढ़ा है। आई होप वीडियो पसंद आई होगी आपको। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, पूरी वीडियो को अच्छे से देखिएगा और सारी चीज़ें याद करिएगा। आई होप सब कुछ अच्छा है, बढ़िया से रहें, ठीक, ओके, थैंक यू क्लास।